Hello friends, welcome back to my channel journey from housewife to share trader. जैसा कि आप सब जानते हो, मैं सुष्मिता। तो फ्रेंड्स, उड़ीसा में बहुत गर्मी होती है और यहाँ पे गर्मी होना स्टार्ट हो चुकी है, तो आप सब भी अपना ध्यान रखें। तो फ्रेंड्स, हम बात कर रहे थे ट्रेंड रिवर्सल कैंडल की। लास्ट वीडियो में हमने देखा कि ट्रेंड रिवर्सल कैंडल क्या होती है और कैसे gravestone doji and shooting star candle stock के अप ट्रेंड को डाउन ट्रेंड में रिवर्स कर देती है। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उस वीडियो की लिंक शेयर कर रही हूँ, आप चाहें तो उसे देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ट्रेंड रिवर्सल का ही कुछ पार्ट रह गया था जो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। उसके पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like and subscribe my channel and press bell icon. Okay friends, तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि कौन सी कैंडल स्टॉक के डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में रिवर्स करती है। तो फ्रेंड्स, ये कैंडल बहुत इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि अगर इस कैंडल को आप पहचान लोगे तो आप स्टॉक का जब ट्रेंड डाउन से अप में रिवर्स होने वाला रहता है तो ही आप स्टॉक को बाई कर लोगे और अच्छा प्रॉफिट मार्केट से अर्न कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, मैं बात कर रही हूँ dragonfly doji, hanging man and hammer candle के बारे में। तो चलिए देखते हैं कि ये कैंडल्स होती क्या है और कैसे ये कैंडल हमें चार्ट में इंडिकेशन देती है ट्रेंड के रिवर्स होने का। तो फ्रेंड्स, चलिए हम देखते हैं dragonfly doji, hammer and hanging man candle को।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं, आप इसे Hanging Man या Hammer Candle भी बोल सकते हैं। इस कैंडल में लोअर शैडो बहुत बड़ी होती है और अपर शैडो बिल्कुल भी नहीं होती है और छोटी सी बॉडी होती है। बॉडी रेड हो या ग्रीन हो, इससे ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ता है फ्रेंड। और इसी तरह हमारी ड्रैगन फ्लाई डोजी कैंडल होती है, उस कैंडल में भी लोअर शैडो बड़ी होती है और बॉडी बिल्कुल भी दिखाई नहीं देती है। फ्रेंड्स मैं आपको बता देती हूँ ड्रैगन फ्लाई डोजी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये हमारी ड्रैगन फ्लाई डोजी है, इसमें भी लोअर शैडो बहुत बड़ी है और बॉडी बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रही है और अपर शैडो भी बिल्कुल दिखाई नहीं दे रही है। तो फ्रेंड्स इसे डोजी इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस कैंडल में बॉडी नहीं होती है फ्रेंड्स, इसलिए इसे डोजी कहा जाता है। लेकिन हैमर, Hanging Man और ड्रैगन फ्लाई के जो इंडिकेशन है वो सेम होते हैं, तो ये कैंडल लगभग सेम ही होती हैं फ्रेंड्स। तो चलिए हम देखते हैं कि ये कैंडल्स हमें चार्ट में क्या इंडिकेशन देती हैं। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक चार्ट दिखाई दे रहा है और इस चार्ट में हमारा जो स्टॉक है वो डाउन ट्रेंड में चल रहा था और यहाँ पे हमें एक Hammer Candle या आप Hanging Man भी कह सकते हैं, ये कैंडल हमें दिखाई दे रही है जिसमें लोअर शैडो है और हल्की सी बॉडी दिखाई दे रही है। और इस कैंडल बनने के बाद हमारा जो स्टॉक है उसका ट्रेंड रिवर्स होके अप ट्रेंड में चला गया है। मीन्स अगर आप यहाँ पे स्टॉक को बाई करोगे तो आप यहाँ से अच्छा प्रॉफिट मार्केट से ले सकते हो। Okay friends, यहाँ पे हमें एक और चार्ट दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ड्रैगन फ्लाई डोजी दिखाई दे रही है जिसमें लोअर शैडो है और बॉडी बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रही है। और इस डोजी के बनने के बाद कैसे हमारा स्टॉक अप ट्रेंड में चला गया है। तो ये होती है ड्रैगन फ्लाई डोजी। तो होप सो आपको समझ में आ गया होगा।
तो फ्रेंड्स, यहाँ पे स्टॉक के ट्रेंड रिवर्सल कैंडल्स का वीडियो कंप्लीट होता है। आज हमने देखा कि कैसे dragonfly doji, hanging man and hammer candle stock के डाउन ट्रेंड को अप ट्रेंड में रिवर्स करती है। तो फ्रेंड्स, आप वीडियो देखने के बाद कैंडल्स को अच्छी तरह से पहचानने के लिए स्टॉक के चार्ट उठाइए और उसमें कैंडल्स को रीड करने की कोशिश कीजिए, ताकि आप आसानी से कैंडल को पहचान पाएँ और आगे चल के खुद से डिसीजन ले पाएँ कि हमें कौन सा स्टॉक बाई करना है और कौन सा स्टॉक सेल करना है। तो फ्रेंड्स, अभी बहुत सारे इंडिकेटर्स हैं जो सीखने हैं, तो मैं कोशिश कर रही हूँ कि जल्द से जल्द कैंडल्स की वीडियो कंप्लीट करके आपको दूसरे इंडिकेटर्स में लेके जाऊँ। तो आप कंटिन्यू मेरे चैनल को वॉच करते रहिए और अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please like and subscribe my channel. और अगर आपके फ्रेंड्स हैं जो ट्रेडिंग करना सीख रहे हैं तो आप उन तक भी मेरा वीडियो शेयर कर सकते हैं। होप सो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। Thanks for watching my video.